Hello students, welcome to Gamma Career classes. I hope आप लोग अच्छे होंगे। बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप गामा के क्लासेस की हर एक टॉपिक पे जो भी हम डिस्कस करते हैं आप लोग अच्छे से डिस्कस करते होंगे और उन चीज़ों को अच्छे से समझते होंगे। बेटा आज हम क्लास नाइन्थ का टॉपिक लेके आए। क्लास नाइन्थ का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है herons formula. बेटा हमने लास्ट क्लास में बहुत सी चीज़ें पढ़ी हुई हैं क्लास एट्थ में, वो हमारी जो चीज़ें थी वो भी हमारी इंपॉर्टेंट है। आगे हम उसी के आगे कंटिन्यू करेंगे, यानी कि herons formula के बारे में डिस्कस करेंगे। यानी कि अभी तक हम एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालते थे, वो कौन से फॉर्मूले से निकालते थे, और जो अब हम निकालेंगे एरिया ऑफ ट्रायंगल वो हम किस फॉर्मूले से निकालेंगे, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करने से पहले कुछ चीज़ें हमने जो पॉइंट आउट किए हुए हैं, यानी कि आप पिछली क्लासों में पढ़ चुके हैं, यानी कि क्लास एट्थ में आपने ये फॉर्मूलों और ये फिगर्स को आपने अच्छे से डिस्कस किया होगा। बेटा हमारी दो चीज़ें आती हैं, एक तो आता है पहला हमारा आता है एरिया, दूसरा आता है हमारा पेरीमीटर, जिससे आप इंट्रोड्यूस भी होंगे और चीज़ें आपको अच्छे से पता भी होंगी। फिर भी मैं एक बार रिमाइंड करा देता हूँ कि एरिया क्या होता है और पेरीमीटर क्या होता है। बेटा हम पेरी मतलब होता है पेरी, पेरी मीन्स क्या होता है स्ट्रेट लाइन, और मैं पेरीमीटर, पेरीमीटर क्या होता है बेटा ध्यान से देखो, पेरीमीटर, पेरीमीटर मीन्स होता है, पेरी मीन्स क्या होता है एक स्ट्रेट लाइन, मीटर मीन्स होता है मेजरमेंट करना, क्या करना मेजरमेंट करना, यानी कि किसी भी लाइन का नापना वो क्या कहलाता है मेजरमेंट कहलाता है। ठीक है भाई, यहाँ पे यानी कि अगर हमने क्या किया एक कोई बाउंड्री खींची, ये हमारी क्या एक क्लोज बाउंड्री है, तो ये जो हमारी साइड है, ये जो हमारी साइड का मेजरमेंट है, यानी कि all side sum of sum of all side, यानी कि सभी साइडों का जो मेजरमेंट है उनका हमारा क्या है, क्या कहलाता है पेरीमीटर कहलाता है। अगर हम एरिया की बात करते हैं, किसकी बेटा हम बात करते हैं, अगर हम एरिया की बात करते हैं तो एरिया क्या होता है, अगर हमने कोई एक कर्व खींचा, कोई हमने एक डिजाइन खींची, उसके अंदर कुछ स्पेस होगा, क्या होगा कुछ स्पेस होगा, उस स्पेस को जो हम फाइंड आउट करते हैं वही हमारा क्या कहलाता है एरिया कहलाता है। यानी कि अगर हमने कोई बाउंड्री खींच ली, कोई प्लॉट किया, उसके राउंडेड हमने एक ऐसे हमने कोई सर्कुलर खींच लिया, कोई हमने क्या किया स्क्वायर खींच लिया, कोई हमने रेक्टेंगल खींच लिया, ठीक है। तो यानी कि अगर हमने कोई रेक्टेंगल खींच लिया, कोई स्क्वायर खींच लिया, तो वो उसके अंदर कुछ स्पेस होगा, उसी को एरिया हम बोलते हैं, उसी को हम बोलते हैं एरिया। तो दो चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई, एक तो हमारी बात आ गई किसकी पेरीमीटर की, दूसरी बात आ गई हमारी एरिया की, वो चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। बेटा हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया हुआ था कि पेरीमीटर क्या होता है और एरिया क्या होता है, किसका, रेक्टेंगल, स्क्वायर, क्वाड्रिलेटरल और isosceles and right angle triangle, सभी के बारे में हमने डिस्कस किया है, आपको अच्छे से समझ में आई होंगी बातें।
ठीक है, तो अब हम बात करेंगे, आज जो हम बात कर रहे हैं वो ट्रायंगल के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, इन सभी चीज़ों को आपको अच्छे से पता भी होंगे फॉर्मूले, तो हमें लगता नहीं है कि आपको ये लिखने चाहिए। ठीक है, फिर भी मैं आगे हम कंटिन्यू करते हैं, यानी कि हम ट्रायंगल के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि हमारा जो पूरा herons formula है डिपेंडेंट है हमारे किस पे, ट्रायंगल पे है। ट्रायंगल्स पे ही हमारा पूरा चैप्टर डिपेंड है, तो ट्रायंगल्स के बारे में हम थोड़ा सा पहले से अच्छे से क्लियर कर लेते हैं। बेटा ट्रायंगल क्या होता है, तो ट्रायंगल्स में हमें पता है कि तीन साइडें होती हैं। हमारे कई तरह के ट्रायंगल्स होते हैं, एक होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल्स, एक होता है आइसोसेलेस ट्रायंगल, एक होता है राइट एंगल ट्रायंगल। ठीक है, यानी कि अलग अलग टाइप के हमारे ट्रायंगल्स मिलते हैं। अब आइसोसेलेस ट्रायंगल्स वो ट्रायंगल्स होते हैं बेटा जिसमें हमारी क्या होती है, दो साइडें बराबर होती हैं, वो हमारे क्या कहलाते हैं, आइसोसेलेस ट्रायंगल। क्या कहलाते हैं, आइसोसेलेस ट्रायंगल। और इक्विलेटरल ट्रायंगल्स वो ट्रायंगल्स होते हैं जिसमें हमारी तीनों साइडें बराबर हो, यहाँ पे हमारी साइडें क्या हो, तीनों बराबर हो, वहाँ पे हम बोलते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल्स बोलते हैं। और तीसरा आता है हमारा एक राइट एंगल ट्रायंगल भी आता है। कौन सा आता है बेटा, राइट एंगल ट्रायंगल। अब राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है, अगर हमने इसको पॉइंट ए दिया, इसको पॉइंट हमने बी दिया, इसको पॉइंट हमने सी दिया, क्या दिया हमने इसको A point, B point and C point से हमने क्या किया, इसको इंडिकेट कर दिया। अब राइट एंगल तब बनता है जब हमारा एंगल कितना होता है, नाइन्टी डिग्री होता है। इसमें एक एंगल एक एंगल जब हमारा नाइन्टी डिग्री बनेगा तभी तो हम बोलेंगे राइट एंगल ट्रायंगल। क्लियर है। तो अब हमें इन दो लाइनों का जो हमारा क्या होता है मल्टीप्लिकेशन, वही हमारा क्या बताता है, एरिया को बताता है। यानी कि area of triangle, area of triangle, area of triangle हमने अभी पढ़ा था one upon two height into base, यही बात है ना, बेस इंटू हाइट लिखो या हाइट इंटू बेस लिखो, बात एक ही है, बेस इंटू हाइट। बेटा हमें पता है कि ये हमारा क्या कहलाएगा, बेस कहलाएगा, ये हमारा क्या कहलाएगा, बेस कहलाएगा, ये हमारी क्या कहलाएगी, हाइट कहलाएगी। जो परपेंडिकुलर होती है वो हमारी हाइट कहलाती है, जो हमारी लेटी हुई होती है वो हमारा क्या कहलाता है, बेस कहलाता है। अगर हम इसकी बात करेंगे तो ये हाइपोटेनियस कहलाएगी, क्योंकि नाइन्टी डिग्री के सामने वाली जो साइड होती है उसे हम हाइपोटेनियस बोलते हैं, जो कि हमारे इन दोनों के सम के स्क्वायर के बराबर होती है पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग। यानी पाइथागोरस थ्योरम हमारी एक बार होती है ए सी स्क्वायर बराबर ए बी स्क्वायर प्लस का B C square according to इस फिगर, यानी कि इस फिगर के अकॉर्डिंग हमारी जो पाइथागोरस थ्योरम होती है वो ये होती है ए सी स्क्वायर बराबर ए बी स्क्वायर प्लस का बी सी स्क्वायर, यानी कि ये हमारी क्या होती है पाइथागोरस थ्योरम। और बेटा अभी तक हमने फॉर्मूला पढ़ा था area of triangle one upon two base into height. Base into height मतलब अगर हमारे यहाँ पे बेस दिया है और हाइट दी है तो हम एरिया ऑफ ट्रायंगल्स को फाइंड आउट कर लेंगे। अब बेटा हम बात कर रहे हैं कि herons formula, herons formula में क्या होता है, herons formula में एरिया ऑफ ट्रायंगल के बारे में हम डिस्कस करते हैं। बट अब हम कहाँ पे हम herons formula लगाएंगे और कहाँ पे हम बेटा ये फॉर्मूला जो हमने अभी तक पढ़ा हुआ है उसको लगाएंगे, थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। चलिए इसको आपने नोट डाउन कर लिया होगा, नहीं किया वीडियो को थोड़ा सा पॉज करिएगा, then note down कर लीजिएगा।
ठीक है बेटा, चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आए तभी बेटा लाइक करिएगा, फ्रेंडों के साथ शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। और बेटा जितनी भी आपको चीज़ें दिक्कत हो, कोई भी प्रॉब्लम है, डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, वहाँ पे अपनी प्रॉब्लम्स को रख सकते हैं। गामा के क्लासेस हर एक टॉपिक को बहुत ही अच्छे से, बहुत ही डीपली तरीके से आपको क्लियर कराता है, ठीक है। तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे से कमेंट कर सकते हैं और अपने डाउट्स को हमारे जो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर दिया गया है वहाँ पे अपनी प्रॉब्लम्स को रख सकते हैं। हंड्रेड परसेंट आपकी प्रॉब्लम्स को मैं क्लियर करने की कोशिश करूँगा। देखो अब बेटा हमने थोड़ा सा इसको भी रेस कर लेते हैं तो ज़्यादा बेटा समझ में आएगा बेटा, ठीक है, ओके। देखो बहुत ही ईजी वे में हम आपको समझाते हैं। देखो हमने क्या पढ़ा था अभी तक, अगर कोई हमारा एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, अगर हमारा ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है और ये हमारा सी पॉइंट है, ठीक है बेटा। इस पे हमारा एंगल कितना बनना था, नाइन्टी डिग्री बनना था, ठीक है, क्लियर है। तो अगर हम ये नाइन्टी बनना तो ये हमारा क्या कहलाएगा, बेस कहलाएगा, ये हमारा क्या कहलाएगा, हाइट कहलाएगी, और ये हमारा क्या कहलाएगा, हाइपोटेनियस कहलाएगा, क्लियर है। ये बेस, ये हाइट और ये हमारी हाइपोटेनियस। हाइपोटेनियस वो साइड होती है इन दोनों के स्क्वायर के सम के बराबर होती है, यानी कि पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या होता है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर बराबर बेस का स्क्वायर बोलो या हाइट का स्क्वायर, बात एक ही, दोनों प्लस में रहेंगे, यानी इनको हम आगे पीछे भी लिख सकते हैं, जैसा बुक में लिखा है वैसे ही आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, और आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी, ठीक है। देखो इसमें हमने क्या पढ़ा था अभी तक फॉर्मूला बेटा, area area of a triangle, area of triangle बेटा अभी हमने क्या पढ़ा था, one upon two base into height, क्या पढ़ा था, बेस इंटू हाइट, यानी कि जहाँ पे हमारा एंगल नाइन्टी डिग्री बनना है उन दोनों साइडों के मल्टीप्लाई हमारा एरिया को बता देते थे, बता देते थे। यहाँ पे हमारा बी क्या है, बेस है, एच क्या है बेटा, हाइट है, क्लियर है आपको। वन अपॉन टू हमारा एज ए कांस्टेंट है, क्या है, कांस्टेंट है। कांस्टेंट वो नंबर्स होते हैं जो हमें चेंज नहीं कर सकते, वेरिएबल्स वो होते हैं जो हम चेंज कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे हमारा बी और जो एच है वो एज ए वेरिएबल का रूप है, ठीक है, क्लियर है। अब बेटा हमारी अगली चीज़ आती है, अगली चीज़ आती है कौन सी, हम्म herons formula की। किसकी बात आती है बेटा, अब बेटा हमारी आती है herons formula. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेटा। ये herons formula कैसे आया और क्यों आया बेटा। herons formula एक हमारे मैथमेटिशियंस थे, उन्होंने दिया, हेरॉन्स नाम से थे। मैथमेटिशियंस ही होंगे तभी हमारे मैथ के फॉर्मूले देंगे, ठीक है। तो आपको ये चीज़ तो आपको ऑब्जर्व सी बात है, आपको पता होंगी। अब हेरॉन्स फॉर्मूले में दूसरी चीज़ आती है हमारी कि herons formula में हमारा एरिया ऑफ अ ट्रायंगल जो होता है वो हमारा होता है रूट में S S minus A, S minus B, S minus C. ये हमारा क्या होता है, herons formula. अब बेटा पूछोगे बेटा वेयर, क्या पूछोगे बेटा वेयर, क्या पूछोगे वेयर, वेयर एस क्या है हमारा, एस है semi semi perimeter, semi perimeter. अब बेटा हम बात करेंगे कि अब ये फॉर्मूला हमारा अप्लाई कहाँ पे होगा। अभी तक हमें क्या दिया था, अगर बेस और हाइट दी है, अब हमें क्या दिया होगा, एक कोई फिगर दिया होगा जिसमें हमारी थ्री साइड्स होंगी। ट्रायंगल्स में हमें पता है थ्री साइड्स होती हैं। अगर हमने इसको पॉइंट ले लिया ए, इसको पॉइंट हमने ले लिया बी और इसको पॉइंट हमने ले लिया सी। ये हमारे क्या हो गया, एक ट्रायंगल है जिसमें हमारे थ्री साइड्स है बेटा। अगर हमारे इसमें हमारी एक साइड ए है, दूसरी साइड बी है, तीसरी साइड सी है, यानी जो ए बी एंड सी है ये सारी हमारी क्या है, साइड्स है। Where A comma B comma C are side, यानी ये हमारी क्या है, साइड्स है, यानी कि इन्हें हम क्या बोलेंगे ए, इसे हम बोलेंगे बी और इसे हम बोलेंगे सी, यानी कि ये हमारी ए बी एंड सी ये सारी हमारी क्या है, साइडें हैं बेटा। क्लियर हो गई होगी, आ गई होगी बात समझ में। देखो अब बेटा हम थोड़ा सा ऊपर का रेस करते हैं, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे हमारा जो पहले से फॉर्मूला पढ़ा था हमने अभी आपको बताया, अगर हमें बेस दिया है, हाइट दी है, तब हम एरिया ऑफ ट्रायंगल को फाइंड करते थे। अगर हमें बेस और हाइट नहीं दिया है, इस टाइप का कोई फिगर है, तो हम एरिया ऑफ ट्रायंगल किससे निकालेंगे, इससे निकालेंगे। अब बात आती है कि हम सेमी पेरीमीटर कैसे निकालेंगे। तो बेटा सेमी पेरीमीटर को निकालने के लिए एस बराबर होता है हमारा A plus B plus C by two. क्या होता है, A plus B plus C by two. अब हमारा ए बी सी हमने आपको बताई है कि साइडें हैं बेटा, ट्रायंगल है तो ट्रायंगल की कुछ साइडें भी होंगी, बिना साइडों का ट्रायंगल तो बन नहीं पाएगा हमारा, कि बन जाएगा बेटा, नहीं बनेगा ना। अगर हम इसको ए लिया, इसको बी लिया, इसको हमने सी लिया, तो ये हुआ ए, ये हमारा हुआ बी, ये हमारा हुआ सी, तो ये हमारा क्या आ गया, सेमी पेरीमीटर। ये क्या है हमारा, सेमी पेरीमीटर। अब बेटा हम प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, बहुत ही अच्छे से प्रॉब्लम्स को क्लियर करेंगे बहुत ही इजी वे में, ठीक है। तो पहले आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके, फिर हम प्रॉब्लम्स को डिस्कस करते हैं। I hope चीज़ें आपको अच्छे समझ में आई होंगी। बेटा इस चैप्टर में ज़्यादा हमारा कुछ नहीं है स्टार्टिंग में, तो जो जो भी चीज़ें आएंगी वो सारी चीज़ें हम आपको क्लियर करेंगे। बट अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो बेटा लाइक और शेयर करिएगा फ्रेंडों के साथ। चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा बेटा, और और आगे अच्छे से कंटेंट प्रोवाइड होता रहेगा, ठीक है। ओके, एक हम प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस करते हैं, प्रॉब्लम्स हमारी क्या कहती है।
कह रहा है बेटा क्वेश्चन में नोट डाउन पहले कर लेता हूँ। The sides the sides of a triangular triangular plot triangular plot are in are in the ratio in the ratio of three ratio five ratio, इधर मैं लिख देता हूँ थोड़ा सा, three ratio five ratio seven ratio and and perimeter, क्या दिया है, पेरीमीटर, पेरीमीटर बराबर three hundred metre. First find it find its area. हमें क्या बताना है बेटा, एरिया बताना है। क्या बताना है, एरिया। ठीक है, चलो जल्दी से बताओ बेटा, जल्दी से एरिया बताओ। अभी हमने आपको herons formula बताया बेटा, बहुत से स्टूडेंट को आता भी होगा, ठीक है, नहीं आता है मैं बता रहा हूँ आपको, अच्छे से क्लियर होगा चीज़ें, ठीक है। फिर कोई प्रॉब्लम है तो मेरे को कमेंट करके बता दीजिएगा। ओके हम्म तो बेटा देखो, कोई हमारा ट्रायंगल है, क्या बेटा है, ट्रायंगल है। ट्रायंगल हमें ऐसे मिलेगा, पता है ना बेटा, अगर हमें थ्री साइड्स दी है ट्रायंगल ऐसे तो कहलाएगा, ठीक है। अगर हमने इसको कोऑर्डिनेट दे दिया A point, B point and C point, ठीक है। इसमें हमारा क्या कहना है कि साइड्स का हमें रेशियो दिया है। क्या दिया है, साइड्स का रेशियो दिया है। क्या दिया है, साइड्स का रेशियो। क्या दिया है बेटा हमें, three ratio five ratio seven, ठीक है। तो अगर हम three ratio five ratio seven दिया है तो अगर हम साइड पूछेंगे तो पहली साइड हमारी हो जाएगी थ्री एक्स और दूसरी साइड हो जाएगी हमारी फाइव एक्स और तीसरी हो जाएगी हमारी सेवन एक्स। यानी कि हम कोई एक कांस्टेंट ले लेंगे। क्या ले लेंगे, कांस्टेंट ले लेंगे। यानी कि यहाँ पे क्या आएगा हमारा, ये एक्स कौन सा आएगा, थ्री एक्स आएगा। अगर इसको हमने लिया फाइव एक्स ले लिया और इसको हमने बेटा ले लिया सेवन एक्स। बेटा आपको पता ही है कि पेरीमीटर क्या होता है बेटा, पेरीमीटर क्या होता है बताना मेरे को। अगर हम बेटा पेरीमीटर पूछेंगे बेटा, नॉर्मल सा है पेरीमीटर, तो पेरीमीटर क्या होता है, सभी साइडों का सम। साइड क्या है बेटा हमारी, थ्री एक्स है प्लस फाइव एक्स है प्लस का सेवन एक्स, Three x plus five x plus का सेवन एक्स। अब बेटा यहाँ पे देखो हमें पेरीमीटर दिया है कितना, थ्री हंड्रेड। बेटा क्या दिया है, थ्री हंड्रेड मीटर। और यहाँ पे हो गया three x plus five x plus का सेवन एक्स। बेटा हम इसको थोड़ा सा प्लस माइनस करेंगे तो आएगा यहाँ पे थ्री हंड्रेड, यहाँ पे हमारा होगा एट और एट और फाइव कितना हो जाएगा, एट और सेवन फिफ्टीन, फिफ्टीन आएगा बेटा, बिल्कुल आएगा एट और सेवन फिफ्टीन, ठीक है। तो x बराबर आ जाएगा हमारा three hundred by two, three hundred by fifteen, तो फिफ्टीन टू ज़ा यानी कि ट्वेंटी आएगा, कितना आएगा ट्वेंटी। तो अगर हम एक साइड पूछें तो कितनी आएगी बेटा, जहाँ जहाँ पे x है वहाँ वहाँ पे हम क्या लिख देंगे ट्वेंटी, क्या लिख देंगे ट्वेंटी। यानी कि हमारा थ्री एक्स क्या हो जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई ट्वेंटी, यानी आ जाएगा हमारा सिक्सटी, ठीक है। और इसी तरह हम फाइव एक्स में क्या कर देंगे, x रख देंगे, कितना हो जाएगा फाइव मल्टीप्लाई ट्वेंटी, कितना आया फाइव टू ज़ा टेन, यानी कि हंड्रेड, ठीक है। अब इसी अगर हम बा, बात करेंगे किसकी, सेवन एक्स की, सेवन एक्स में हम क्या रख देंगे, सेवन मल्टीप्लाई कितना आया बेटा ट्वेंटी, तो कितना आया वन फोर्टी। यानी कि हमें ए साइड में मिल गई, अगर हम इसको ए माने, इसको हम बी माने, इसको हम सी माने, यानी कि ए बी सी हमें साइडें मिल गई। तो अगर हम पूछें सेमी पेरीमीटर, क्या पूछें सेमी पेरीमीटर क्या हो जाएगा बेटा हमारा, ए कितना है बेटा सिक्सटी है, अभी बताया था formula A plus B plus C by two, B कितना हंड्रेड है और सी कितना है वन हंड्रेड फोर्टी है, डिवाइडेड बाय टू हुआ, डिवाइडेड बाय टू हुआ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे बेटा ये कितना हो जाएगा हमारा sixty, two hundred, two hundred upon two, so यहाँ पे आया हमारा वन हंड्रेड, क्या आया वन हंड्रेड। ये क्या आया सेमी पेरीमीटर, क्या आया सेमी पेरीमीटर, क्लियर हो गया। अब बेटा हमें क्या बताना था, एरिया बताना था, क्या बताना था एरिया। तो देखो बेटा जब हमें एरिया बताना है तो थोड़ा सा हम इसको क्या करते हैं, थोड़ा सा रेस करते हैं। हमने फॉर्मूला क्या बताया था अभी आपको, एरिया इक्वल टू रूट में एस, एस कितना है बेटा, फॉर्मूला एक बार लिख लेता हूँ, S S minus A, S minus B, S minus C, ये बताया था ना। तो बेटा यहाँ पे देखोगे हमें क्या दिया हुआ है क्या नहीं दिया हुआ है उसको हम पहले देखते हैं। बेटा हमें एस निकल आया कितना हंड्रेड है, यहाँ पे हमारा कितना है बेटा हंड्रेड माइनस का ए कितना है बेटा हमारा सिक्सटी, यहाँ हो जाएगा हंड्रेड माइनस सिक्सटी की जगह क्या हो जाएगा अब हमारा हंड्रेड, बी हंड्रेड आएगा, बी हंड्रेड आएगा बिल्कुल। तो क्या जीरो तो ही ना हो जाएगा बेटा, कहीं पे मिस्टेक हुई है बेटा। यहाँ पे हमारा आएगा टू हंड्रेड बाई टू, यहाँ पे आएगा फाइव टू टेन, क्या हंड्रेड आ रहा है, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, वन फिफ्टी आएगा। ओके, बाय मिस्टेक गलत कहीं पे हो गया। ओके हाँ, यहाँ पे हमने जो सम किया बेटा थ्री हंड्रेड आएगा। क्या आएगा, थ्री हंड्रेड आएगा। बाय मिस्टेक हमने यहाँ पे गलत कर लिया, तो यहाँ पे आएगा वन फिफ्टी, क्योंकि ये हमारा हंड्रेड है और ये हमारा टू हंड्रेड, यानी हो गया थ्री हंड्रेड। यहाँ पे आ गया कितना, वन फिफ्टी। तो यहाँ पे बेटा हम वन फिफ्टी रखेंगे, कितना रखेंगे, वन फिफ्टी। बाय मिस्टेक हमने गलत कर दिया, ठीक है, बस आप देख लीजिएगा इसको। यहाँ पे आ जाएगा वन फिफ्टी और यहाँ पे हमारा आएगा वन फिफ्टी एंड यहाँ पे हमारा सेकंड क्या था हंड्रेड। इसी तरह यहाँ पे हमारा हो जाएगा वन फिफ्टी माइनस का वन फोर्टी, ठीक है बेटा। यहाँ पे थोड़ा सा बाय मिस्टेक हमने क्या किया था, हमने इसको ध्यान नहीं दिया कि यहाँ पे हमने फोर्टी इसको ले लिया था, इसलिए हमारा टू हंड्रेड हो गया था। बट यहाँ पे हमारा जो होगा हंड्रेड और ये सिक्सटी और फोर्टी कितना हुआ one hundred forty, two hundred, two hundred में प्लस करेंगे हंड्रेड कितना है three hundred, three hundred by two यानी कि वन फिफ्टी, यानी कि ये हमारा क्या निकल गया सेमी पेरीमीटर। तो अब हम सेमी पेरीमीटर यहाँ पे वैल्यू क्या किया हमने पुट कर दिया, एस के प्लेस में एक्स की वैल्यू, ए के प्लेस में ए की वैल्यू। तो अब बेटा हमारा आंसर क्या आएगा आगे हम क्लियर करते हैं, ठीक है। ऊपर का हम थोड़ा सा रेस करते हैं बेटा, आप वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके नोट डाउन कर लीजिएगा ऊपर का, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब बेटा हमारी जो बात आती है वो बात आती है किसकी, हमें रूट निकालने की। देखो बेटा ध्यान से देखो, वन फिफ्टी, ठीक है, मल्टीप्लाई, यहाँ पे अगर माइनस करेंगे बेटा कितना आएगा हमारा, नाइन्टी आएगा ना, हाँ नाइन्टी आएगा। यहाँ पे आएगा हमारा कितना फिफ्टी, कितना आएगा फिफ्टी, और यहाँ पे हमारा कितना आएगा बेटा हमारा टेन आएगा। हम्म अगर बेटा हम क्या करें इसको थोड़ा सा हम इजी वे में हम क्या सॉल्व करते हैं इसको, बहुत इजी वे बता रहा हूँ बेटा, समझना ध्यान से। देखो यहाँ कितना लिखा है फिफ्टीन लिखा है, फिफ्टीन मल्टीप्लाई हम कर लेते हैं टेन से, कितना हो गया वन फिफ्टी आएगा, ठीक है, मल्टीप्लाई। यहाँ पे देखो हम क्या कर लेते हैं टेन मल्टीप्लाई नाइन, यानी कि नाइन्टी में बनाने के लिए हम क्या करेंगे टेन का मल्टीप्लाई करेंगे, पता है आपको। यहाँ पे हमारा कितना है बेटा फिर five multiply ten multiply ten. अब बेटा इन दो के पेयर बने और इनके पेयर बने और इनके पेयर बने, ठीक है। तो यानी कि एक बार हमारा ये वाला आया टेन और एक हमारा बार आया ये वाला टेन। दूसरी बात अंदर क्या बचा देखो ध्यान से, अंदर बताओ हमारा क्या बचेगा, अंदर हमारा बचेगा पंद्रह यानी कि fifteen multiply nine multiply five, ठीक है। थोड़ा आगे से हम सॉल्व करते हैं इसको।
यहाँ पे आएगा हमारा हंड्रेड। इसको बेटा हम सॉल्व कैसे करते हैं, देखो इसको हम कहते हैं three multiply five, three five ज़ा fifteen multiply three multiply three multiply five, clear है। देखो अब हमारा क्या आएगा, देखो एक तो हमारा थ्री बाहर आ गया, ठीक है, यानी कि आया हमारा कितना हंड्रेड, एक हमारा थ्री बाहर आया, दूसरा क्या आएगा, एक ये फाइव एक ये फाइव, ये हमारा बाहर आ गया फाइव, अंदर क्या आया हमारा थ्री, कितना आया थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे देखो हमारा क्या आएगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, यानी कि फिफ्टीन हंड्रेड रूट थ्री। किस में दिया था बेटा हमें, मीटर में दिया था, यानी कि मीटर स्क्वायर। ये हमारा क्या निकल के आया, एरिया, एरिया ऑफ ट्रायंगल। अब बेटा क्या तो किसको नहीं समझ में आया मेरे को कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। और आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, वहाँ पे अपनी प्रॉब्लम्स को रख सकते हैं, हंड्रेड परसेंट आपकी प्रॉब्लम्स को क्लियर करूँगा। बेटा देखो हमारा कितना इजी वे में हमने क्वेश्चन को सॉल्व किया, ये हमें इंटरेस्टिंग बात होती है, ठीक है। क्वेश्चन को हम बहुत ही इजी वे में कैसे कर लें, वो हमें होता है कि हम अपनी टॉपिक को अच्छे से कम समय में कैसे कर लें, ठीक है। आगे हम डिस्कस करेंगे आगे के प्रॉब्लम्स को, ठीक है। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। एक चीज़ हमें यहाँ पे इंपॉर्टेंट लगी कि हमें कैसे हमें पता लगेगा कि हमारा एरिया दिया है। बेटा जब भी हमारा टू डी फिगर होगी, अभी हम किससे बात डिस्कस कर रहे हैं, टू डी फिगर। जब हम थ्री डी फिगर की बात करेंगे तो हमारे अलग टाइप की यूनिट्स आएंगी। जब भी हमारे जब टू डी फिगर का एरिया निकालते हैं तो हमारा वहाँ पे स्क्वायर ऑलमोस्ट लगता है, चाहे हम सर्कल की बात करें चाहे हम पेरीमीटर, पेरीमीटर में हमारा कभी नहीं लगता है, जब हम एरिया की बात करते हैं तभी लगता है, ठीक है। ना ही हमारे साइड और ब्रेथ और लेंथ में दिया होता है, यानी कि वो हमारे वहाँ पे स्क्वायर नहीं लगा होता है। यानी कि अगर हमें साइड दी है तो हमारे नॉर्मली दी होगी three x four x five x, ठीक है। अगर हमें पेरीमीटर दिया है तो भी हमारा क्या होगा, मीटर सेंटीमीटर में दिया होगा, कभी स्क्वायर के फॉर्म में नहीं दिया होगा। उसका रीज़न भी आपको हमने बताया है। जब भी हम फॉर्मूले के बारे में डिस्कस करते हैं तो आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर करते हैं, तो आपने क्लास एट्थ में अच्छे से पढ़ा भी होगा। आगे हम क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं, इसको आप इसको आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए, फिर आगे हम क्लियर करते हैं। ओके, सभी नोट डाउन कर लिया होगा। अगर नोट डाउन नहीं किया वीडियो को थोड़ा सा पॉज करिएगा बेटा, नोट डाउन कर लीजिएगा। Then अगले हम क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। बहुत ही अच्छा और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में मिलते हैं रेशियो वाले, तो हम इन क्वेश्चन को अच्छे से प्रॉपर में आपको इसीलिए डिस्कस कर रहे हैं कि कहीं भी अगर आपका कोई भी एग्जाम में आता है क्वेश्चन तो आप कर लें उस क्वेश्चन को, ठीक है। तो हमें क्या करना है, चीज़ों को अच्छे से समझना है, ठीक है बेटा। I hope आपको चीज़ें अच्छे से समझ में भी आ रही होंगी। बेटा अगर आपको अच्छे से समझ में आया तो बेटा लाइक और शेयर करिएगा फ्रेंडों के साथ, और दबा के आप इसको क्या करिएगा, लाइक करिएगा, ठीक है, जिससे कि सभी स्टूडेंट तक वो क्लास पहुंच सके जो आपको इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट के लिए, ठीक है। ओके, चलिए आगे हम बात करते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। हम्म कह रहा है find the question number second, find the find the area of a triangle, find the area of triangle two sides two sides of which of of which are one and eighteen eighteen centimeter eighteen centimeter है and ten centimetre है and नहीं दा लगेगा एंड हाँ and and the perimeter perimeter equal to forty two centimeter. ठीक है, अब बेटा हमें बताओ क्या क्या दिया हुआ है। हम्म फाइंड the area बताना है बेटा हमें of a triangle two sides which, जिसमें दो साइडें गिवन है, दो साइडें गिवन है, एक साइड हमारी है एटीन और दूसरी हमारी है टेन। तो यानी हम बोल रहे हैं अगर ए है हमारी कितनी एटीन और बी क्या है हमारी टेन। तो अगर हमें पेरीमीटर दिया है कितना फोर्टी टू, तो अगर हम पेरीमीटर बराबर बात करें तो क्या होगा हमारा A plus B plus C. बेटा यही तो कहलाएगा, क्या कहलाएगा, यही तो कहलाएगा ए बी एंड सी। ठीक है, अगर हमारा ये क्या साइड दी है ए और ये साइड हमारी बी और ये हमारी साइड सी। तो यहाँ पे आप देखोगे बेटा पेरीमीटर में कितना दिया है फोर्टी टू दिया है, ए कितना है बेटा हमारा एटीन है और बी कितना है बेटा टेन है, प्लस का सी है कि नहीं है। इनको हम जब सम करेंगे कितना आएगा बेटा हमारा एट ट्वेंटी एट प्लस का सी फोर्टी टू। ठीक है, अगर हम फोर्टी टू में हम क्या करेंगे ट्वेंटी एट माइनस करेंगे तो बेटा हमारा ट्वेल्व में एट गया कितना है बेटा फोर आएगा, कितना आएगा फोर। यहाँ पे कितना आया थ्री और यहाँ पे टू गया वन, यानी क्या है कितना आया फोर्टीन। सी बराबर हमारा क्या आया फोर्टीन, सी बराबर हमारा आया फोर्टीन। यानी कि हमें ए भी मिल गया, बी भी मिल गया, सी भी मिल गया। हम क्या करेंगे सेमी पेरीमीटर यानी कि एस निकालेंगे। क्या होता है बेटा A plus B plus C by two, यहाँ पे देखो बेटा ए कितना है बेटा हमारा एटीन, कितना है बेटा एटीन, बी कितना है बेटा हमारा टेन, कितना है बेटा टेन, और प्लस सी कितना है बेटा हमारा फोर्टीन बाय टू। तीनों को हम सम करेंगे कितना आएगा बेटा हमारा एटीन, टेन और फोर्टीन। यहाँ आएगा ट्वेल्व, वन कैरी गया, कितना है वन टू थ्री फोर, कितना है फोर्टी टू। यहाँ पे क्या है बेटा हमारा फोर्टी टू बाई टू, यानी कि टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, यानी कि एस बराबर हमारा क्या निकल के आया बेटा ट्वेंटी वन, एस बराबर हमारा निकल के आया ट्वेंटी वन। तो बेटा हमारा एरिया क्या होता है, एरिया होता है रूट में Heron's formula S S minus A S minus B S minus C. देखोगे बेटा ध्यान से हमारा यहाँ पे एस एस कितना है बेटा हमारा, एस है हमारा ट्वेंटी वन और एस ट्वेंटी वन माइनस का ए कितना है बेटा एटीन और ट्वेंटी वन माइनस का टेन, ट्वेंटी वन माइनस का कितना आएगा सी कितना दिया बेटा फोर्टीन। ठीक है, इसको हम रूट निकालेंगे कितना आएगा बेटा ध्यान से बताना मेरे को, जल्दी से बताना। यहाँ पे आएगा बेटा ट्वेंटी वन, इसको हम जब माइनस करेंगे बेटा कितना आएगा बेटा थ्री, यहाँ पे हमारा क्या आएगा बेटा इलेवन, हाँ इलेवन आएगा मल्टीप्लाई। यहाँ पे हमारा कितना आएगा बेटा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन इधर आया सिक्स सेवन, कितना आया सेवन, यही आएगा ना। अब बेटा इसका हम जब रूट निकालेंगे क्या आएगा देखो, इसको हम ये लिख सकते हैं किसको, ट्वेंटी वन को हम क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी वन को हम लिख सकते हैं सेवन मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई, ये वाले थ्री को हम लिखेंगे मल्टीप्लाई इलेवन मल्टीप्लाई सेवन, ये सेवन ये सेवन क्या हो गया बाहर आएंगे, क्या बन जाएंगे हमारे सेवन। यहाँ भैया हो गया हमारे थ्री बाहर, कितना आया थ्री रूट में इलेवन, यहाँ पे कितना है twenty one root metre square आएगा, क्या आएगा बेटा ट्वेंटी वन, यहाँ पे हम लिख देते हैं थोड़ा सा twenty one root eleven metre square. ठीक है, I hope ये हमारा क्या निकल के आया एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो I hope आपको अच्छे से क्लियर समझ में आया होगा। सेंटीमीटर में दिया था, ओके सेंटीमीटर में दिया था तो हम सेंटीमीटर लिखेंगे, यानी कि सी लिखेंगे, सी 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 सेंटीमीटर में दिया था ना तो सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, मीटर में दिया होगा तो मीटर स्क्वायर होगा। I hope आपको अच्छे से क्लियर समझ में आया होगा। ठीक है, तो यानी ये हमारे बेसिक से इंट्रोडक्शन था, आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर बेटा आपको क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करिएगा, एक ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए जिससे कि एक अच्छा सा वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके बच्चों को जो बेसिक सी चीज़ें आपको क्लियर नहीं है। ठीक है, तो आपको क्लास को क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। क्लास अच्छी लगी हो तो बेटा लाइक करिएगा, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching my class.